कोनार अपना शहर अपनी बातें कषए के लागें लागें बॉरे लुटोटर कोई पेड़ को काटा नहीं है नहीं है खाली ट्रीमिंग किया है और ट्रांस पर्ण्परांट करने के प्रोसेस रहता है जब आपन उसको ट्रांस्पार्ण होता नहीं है क्योंकि जो यह रहता है कभी इधर उदर होता है इसलिए और प्रोसेस में यह उसका लॉजिकल लिए ऐसा है कि उसको करना ही पड़ता है विदाउट ऐसा नहीं आपन ट्रांस्पार्ण करते हैं उलास नगर कॉर्पोरेशन की तरफ से हम लोग माननिय बाला साहिब ठाकरे क्रिडा संकूल का निर्मान करने जा रहे हैं जिसके अंदर 60% जो प्लेस है वो स्पोर्ट्स ग्राउन के लिए इस्तमाल होगा बच्चों के खेलने के लिए इस्तमाल किया जाएगा और जो रेस्ट 40% जो प्लेस है वो हम लोग जो है complex बनाने के लिए use करने वाले कि हम लोग यहाँ पर कोई भी पेड को काटने का कोई भी प्रयास नहीं कर रहे है हम जो ये complex ready कर रहे है इसे बनाने के दर्मियान हमारे लिए कुछ जो पेड है इसके बीच में आ रहे है तो उसके लिए भी ह हमने through the government permission निकाले कि हमें इसका solutions बताईए तो उस पर ऐसा result आया है कि हमें ये सारे plants जो है जो आप यहाँ देख सकते हैं ये red color में आपको शो कर रहे होगे ये सारे के सारे plant जो है हमारे complex के बीच में आ रहे है तो हम इन पेडों को ये red वाले जो पेड दिख रहे हैं आपक 50 की करीब से plant है trees है जो बीच में आ रही है यहाँ पर ये पूरी बॉन्डी को हम trees से cover करेंगे और जैसे कि अभी कहा जा रहा है हमने भी काफे सुना है कि हमने पेडों की cutting की है उनको बहुत बुरी तरह से काट दिया है सारी चीजे आप चाहो तो हम वो भी चीजे आपको द आ रहे है तो ये बात भी clear है कि कोई भी पूरा पेड उपर से नीचे तक का वैसे ही उठा के अगर हम उसे कहीं और replant करेंगे तो वो replant करते समय जब अगर उसे air का flow मिलेंगा हवाएंगी तो वो swing होगा यहां से वहाँ और पेड गीर जाएंगा वो survive नहीं कर पाएंगा इ दीख सकते जाए तो यह सारी जितने भी इंडोर्स दिख रहे है यह सारे पेड जो है यह कृम होकर है वहां पर हम उन्हें वहां से उठाकर के ई जितने भी क्या क्या सुविदाएं लोगों के लिए रहेंगे जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यह ओपन कोनार्ग अपना शहर अपनी बातें